AIMIM के नेता वारिस पठान के भड़काऊ बयान पर पलटवार करते हुए योगी सरकार के राज्य मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ला ने कहा है कि एक भी हिंदू अपने पर आ गया तो उस दिन 15 करोड़ हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी में दिखाई देंगे, तो ओवैसी के अब्बा भी रोक नहीं पाएंगे। वहीं राज्य मंत्री ने ओवैसी को चुनौती देते हुए कहा कि जब तुम और तुम्हारे अब्बा और अम्मी हज करने दुबई जाते हैं तो पासपोर्ट अपने जीजाओं को दिखाते हैं। ओवैसी को मैं चैलेंज देता हूं कि तुम्हारे अब्बा को भी कब्र से निकलकर कागज दिखाना पड़ेगा, जो नहीं दिखाएगा उसे भारत में नहीं रहने देंगे।
अरे मैं उससे बोलता हूं ओवैसी से कि तुम, तुम्हारे अब्बा, तुम्हारी अम्मी जब जाते हैं हज करने के लिए, वहां पासपोर्ट वीजा दिखाते कि नहीं दिखाते हैं?
वारिस पठान का वो भड़काऊ भाषण जिसके बाद लगातार बयान ही बयान अब सामने आ रहे हैं और ऐसे में योगी सरकार के राज्य मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ला ने कहा है कि अगर एक भी हिंदू अपने पर आ गया तो उस दिन 15 करोड़ हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी में दिखाई देंगे।